आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, welcome to Doubtnut. दोस्तों आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो है स्पॉटिंग एरर सेक्शन से। हमें ग्रामेटिकल एरर यहाँ पर ढूंढना है। तो चलिए सबसे पहले अपने क्वेश्चन को हम रीड करते हैं। दोस्तों हमारा क्वेश्चन कह रहा है her car went out of control and strike an oncoming vehicle. दोस्तों अगर आप सेंटेंस को देखें तो सेंटेंस में क्लियरली दिखाई पड़ रहा है कि सब्जेक्ट है हर कार, जिसके पास दो वर्ब है। वर्ब नंबर फर्स्ट वो है वेंट आउट। अगर हम फर्स्ट वर्ब की बात करें तो पता चलता है कि जो फर्स्ट वर्ब है मींस वेंट आउट है, ये पास्ट का है, पास्ट का इंडेफिनिट। पर अगर इसी को हम सेकंड वर्ब की बात करें इसी में, तो जहां पर लिखा हुआ है स्ट्राइक एन अनकमिंग व्हीकल, और इस पॉइंट को अगर बात करें तो यहां पर ये चीजें अपोजिट हो गई, मतलब ये प्रेजेंट में दिखाई दे रही है। और एक ही सब्जेक्ट प्रेजेंट में और पास्ट दोनों को एक साथ कैसे लेके चल सकता है? तो इस वजह से हमारा जो सेकंड पार्ट है वो एरर का पार्ट हो गया। हमें क्या करना पड़ेगा, इस स्ट्राइक को भी प्रेजेंट में बदलना होगा, सॉरी पास्ट में बदलना होगा, और ये स्ट्राइक हो जाएगा दोस्तों struck, S T R U C K. तो दोस्तों इस तरीके से अगर हमें करेक्ट आंसर फाइंड आउट करना हुआ तो option B is the correct answer, क्योंकि इसमें स्ट्राइक एरर का पार्ट है and that's why the correct answer is option B. And I hope so दोस्तों आपको ये answer with all the conditions आपको क्लियर हो गई होंगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।